अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। सऊदी हुकूमत Artificial intelligence का इस्तेमाल करके लाखों लोगों को निकालने का तैयारी कर रहा। ये न्यूज़ अभी सुर्खियों पे बना हुआ है। काफ़ी ज़्यादा लोगों को डाउट भी है, टेंशन में भी हैं लोग कि क्या ये बात सच है। तो इसी के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। इसके अलावा saudi census के बारे में भी कुछ ज़रूरी अपडेट है जुर्माने को लेके, और भी कुछ अपडेट है इसी से जुड़ी, इसको भी जानेंगे। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। उससे पहले अभी का एक ताज़ा खबर आप लोगों तक शेयर कर रहा हूँ। ओमान से इंडिया के लिए एयर इंडिया एक्सप्रेस का एक विमान मस्कत से कोची के लिए उड़ान भरने ही वाला था कि फ़्लाइट में आग जल गई। उसके बाद इमरजेंसी डोर ओपन करके सारे लोगों को निकाला गया। अल्लाह का शुक्र है कि फ़्लाइट उड़ने के बाद आग नहीं लगी। अगर उड़ने के बाद आग लगता तो आप सोचिए क्या होता। ज़मीन पे ही थी, आग लगी, सबको निकाल लिया गया। इसके बाद दूसरा अपडेट मैं आप लोगों तक शेयर कर रहा हूँ pcc को लेके। देखिए, pcc नया कानून लागू हुआ saudiarabia आने के लिए, इस पे एजेंट लोग कमाना स्टार्ट कर दिए। कोई भी नया कानून बनता है ना तो एजेंट लोग अपना कमाने का जरिया ढूंढ लेता है, क्योंकि लोगों को पता नहीं रहता है और लोग पैसा दे भी देते हैं अपना काम निकालने के लिए। pcc के लिए पाँच सौ रुपये लगता है, ऑनलाइन प्रोसेस है, अपॉइंटमेंट लेके आपको पासपोर्ट ऑफिस जाना पड़ता है। बहुत सारे लोग नहीं जानते। अब एजेंट लोग क्या कर रहे हैं, उनसे दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार, जो जिससे जितना सक रहा ले रहा है। भाई वीडियो को शेयर करके लोगों को जागरूक करिए। पाँच सौ रुपये सिर्फ लगेंगे, ऑनलाइन अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बना दिया है, आप वो वीडियो को देख देख के कर सकते हो। इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। जिनको नहीं आता भाई, चाय नाश्ता करवा के अपना फ्रेंड से, किसी भी इंसान से करवा लो। हर मोहल्ला में एक लड़का ऐसा आपको मिल ही जाएगा जो ऑनलाइन ये सब करने के लिए जानता है। एजेंट को इतना पैसा दे के आप क्यों अपना पैसा बर्बाद कर रहे हो। वीडियो को शेयर करके लोगों को ज़रूर बताइए, क्योंकि लोगों को पता नहीं है, इसीलिए लोग ऐसा कर रहे हैं। अब बात करते हैं saudi census 2022 को लेके जो अपडेट है उसकी। मैंने उनके टीम को ईमेल करा था, दो सवाल पूछा था कि पोर्टल में अभी पार्टिसिपेट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा। दूसरा, जिन लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया है उनको क्या पेनाल्टी लगेगा और कितना लगेगा। तो उन्होंने मुझे पहले सवाल का रिप्लाई दिया कि पार्टिसिपेट करने का जो फेज़ है वो कंप्लीट हो चुका है, इसके वजह से पोर्टल पर अभी वो ऑप्शन नहीं मिल रहा। दूसरे सवाल का उन्होंने मुझे कोई जवाब नहीं दिया, उसमें भी सेम रिप्लाई दिया कि पार्टिसिपेट करने का फाइनल फेज़ कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए लोगों को डाउट क्या है, बहुत सारे लोगों का मेंटालिटी ऐसा बन गया है कि जो लोग ऑनलाइन पार्टिसिपेट किए हैं उन्हीं को फ़ाइन नहीं लगेगा, बाकी लोगों को फ़ाइन लगेगा। तो भाई ये डाउट आप क्लियर कर लो कि सिर्फ ऑनलाइन ही पार्टिसिपेट नहीं किया जाता। saudi census में पार्टिसिपेट करने का चार तरीका है। एक ऑनलाइन, एक है उसका मशीन लगा हुआ है। Saudi census का जो लोग डेटा कलेक्ट कर रहे हैं उसको बोलते हैं जी एस टैट, उनका मशीन लगा हुआ है। जिस तरह से अबशर मशीन है ना, उसी तरह से कई कई जगह में मशीन लगा हुआ है। उस मशीन पे भी जाके आप सर्वे को कंप्लीट कर सकते हो। तीसरा, उनका टीम वाले आपके फ्लैट में एकोमोडेशन में आते हैं, वो आपसे पूछ पूछ के डेटा फिल करते हैं। ये तीसरा तरीका। चौथा, जो लोग हाउस वर्कर है या फिर छोटा मोटा कंपनी में काम कर रहे हैं, उनका कफिल भी कर देते हैं कई बार। तो ये चार तरीके से Saudi census में पार्टिसिपेट किया गया है और ये चार तरीकों में से सारा तरीका वैलिड है, जिसने भी किया है उसको फ़ाइन नहीं आएगा। अब रहा सवाल फ़ाइन आने का, तो देखिए इसमें पार्टिसिपेट ना करने के लिए फ़ाइन एक हज़ार रियाल लगेगा। फ़ाइन किन लोगों को लगेगा इसको भी समझिए। पहला फ़ाइन तो उनको लगेगा जब उनका टीम आता है, मिनिस्ट्री का टीम, और वो आपको बोलते हैं इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए, आप रिफ्यूज़ कर देते हो, आप बोलते हो मैं नहीं करूँगा। दूसरा, जिन लोगों ने डेटा गलत डाला है। अब रहा सवाल जिन लोगों ने पार्टिसिपेट किया ही नहीं है उनको फ़ाइन लगेगा या नहीं लगेगा। तो देखिए भाई, मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से मैसेज आपको मिला होगा जिसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि Saudi census में पार्टिसिपेट कर लीजिए पेनाल्टी से बचने के लिए। तो इसका मतलब तो यही होता है कि आपको पेनाल्टी लगेगा अगर पार्टिसिपेट नहीं किया है। तो देखिए saudiarabia में कोई भी वायलेशन करने पे पेनाल्टी लगना बहुत कॉमन है। हालांकि बहुत सारा पेनाल्टी माफ़ भी हो जाता है, जैसे मास्क वगैरह का फ़ाइन माफ़ हो गया था। अब लाखों लोगों ने पार्टिसिपेट नहीं किया होगा, ये मेरा अंदाज़ा है। अब बात करते हैं artificial intelligence को लेके जो न्यूज़ है उसकी। तो देखिए artificial intelligence किसको बोलते हैं, इसको सिंपल तरीके से समझिए। आर्टिफिशियल का मतलब होता है बनावटी, इंटेलिजेंस का मतलब होता है बुद्धि। हम इंसानों को इंटेलिजेंट किसने बनाया? अल्लाह ने, गॉड ने बनाया। अब इंसान अपना दिमाग लगा करके रोबोट तैयार कर रहा, तरह तरह का मशीन बना रहा और उससे काम निकाल रहा। इसी को बोला जाता है artificial intelligence, जो बनावटी है, जिसमें जान नहीं है, रूह नहीं है। अब देखिए ऐसा नहीं है कि saudiarabia वर्ल्ड का पहला ऐसा कंट्री है जो artificial intelligence तैयार कर रहा। बहुत सारे डेवलप कंट्री हैं, यूएसए, चाइना, जापान, यूके, यहाँ पे artificial intelligence का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। Artificial intelligence जो है रोबोट ही है, बड़ा बड़ा मशीन। एग्जाम्पल पे बताता हूँ। पहले ज़माने में क्या होता था, कुआं खोदने के लिए मज़दूर लगता था, तालाब खोदने के लिए मज़दूर लगता था, कोई भी भारी सामान को उठाने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती थी। इंसानों ने artificial intelligence का इस्तेमाल करके जेसीबी बना दिया, तरह तरह के मशीन बना दिए, जिससे खुदाई बहुत जल्दी हो जाती है, मशीन थकता भी नहीं है, भारी सामान को भी उठाया जाता है क्रेन वगैरह से। तो ये सब artificial intelligence ही हुआ। तो सऊदी हुकूमत इस तरह का प्लान कर रही है artificial intelligence का इस्तेमाल करने का। vision 2030 का जो टारगेट है उसको पूरा करने के लिए। अब देखिए, आप में से बहुत सारे लोगों को नहीं पता होगा कि 200 स्मार्ट सिटी बनाने का टारगेट है vision 2030 में सऊदी हुकूमत का। अब ये स्मार्ट सिटी इंडिया के जैसा नहीं है कि मैं बोल दिया और उस पर कोई काम नहीं कर रहा, ये रियल वाला स्मार्ट सिटी है। तो यहाँ पे 200 स्मार्ट सिटी बनेगा vision 2030 तक। अब आप खुद सोचिए, 200 स्मार्ट सिटी बनाने के लिए कंस्ट्रक्शन का कितना काम होगा, और कंस्ट्रक्शन का काम बहुत ज़्यादा हार्ड रहता है, तो ऑब्वियसली वहाँ पे Artificial intelligence की ज़रूरत पड़ेगी। जेसीबी, पोपलेन, ये सब जो भी गाड़ी आता है, ये सब का ज़रूरत पड़ेगा, और भी रोबोटिक कुछ मशीन की ज़रूरत पड़ सकती है। तो इसके वजह से सऊदी हुकूमत ने ये प्लान किया है कि वो अपना इन्वेस्टमेंट को जो है बढ़ाएगा Artificial intelligence को लेके। तो जो भी लोग जॉब को लेके ज़्यादा टेंशन ले रहे हो, उतना टेंशन मत लीजिए। ज़्यादा टेंशन लेने की वजह से लोगों का बाल झड़ जाता है, बाल पक जाता है, कम समय में ही आप बूढ़े हो जाते हो। तो उम्मीद करूँगा ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो को शेयर करके अपने दोस्तों को भी ज़रूर बताइए। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।